नमस्कार दोस्तों, ro filter support में आपका स्वागत है। दोस्तो आज हम देखने वाले हैं कि आपने वाटर प्यूरीफायर की जो ro membrane है ये समय से पहले ख़राब क्यों हो जाती है। मतलब आपने आर ओ वाटर प्यूरीफायर की जो मेम्ब्रेन है ये देखिए, आपको दिखाता हूँ मैं, ये दो मेम्ब्रेन से देखिए। अगर आपको, अगर आप ये मेम्ब्रेन रिप्लेस करते हैं, समझो अभी रिप्लेस करके एक महीना हो गया या छः महीने हो गए या दस हज़ार लीटर से कम का समय है, तब अपनी ro membrane ख़राब हो गई। तो इसके पीछे का reason हमें समझ में नहीं आता है कि ये मेम्ब्रेन ख़राब क्यों हो रही है। दोस्तों इसमें से देखिए ये जो मेम्ब्रेन है, तो ये मेम्ब्रेन एक लीटर भी पानी नहीं निकला इससे, एक लीटर भी। ये नई मेम्ब्रेन जैसी थी वैसी ही है। और ये जो मेम्ब्रेन आपको दिख रही है, ये मेम्ब्रेन हमने सिर्फ दो महीना यूज़ किया है, दोनों भी ख़राब हो गई है। तो इसके ऊपर मैंने बहुत सारा रिसर्च किया, एनालिसिस किया और इसके बाद आपके सामने उसके कारण मैं आपको रख रहा हूँ ताकि आपको यह प्रॉब्लम नहीं फेस करनी पड़े। दोस्तों आपने वाटर प्यूरीफायर की जो ro membrane है रिप्लेस करने के बाद जल्दी ख़राब क्यों हो जाती है, मेन reason मैं आपको बताने वाला हूँ इसके बारे में। इसके पांच कारण हैं दोस्तों, मेरे हिसाब से, मेरे एनालिसिस के हिसाब से ये पांच कारण है, मैं आपको ये पांच कारण बताऊंगा। अगर आप इस पांच कारण के ऊपर, इस पांच प्रॉब्लम के ऊपर काम करोगे तो आपकी मेम्ब्रेन ख़राब नहीं होगी समय से पहले। तो दोस्तों चलिए शुरुआत करते हैं। तो दोस्तों पहला reason है फेक प्रोडक्ट। मतलब अगर आप ro membrane परचेस कर रहे हैं दोस्तों, ये देखिए इसमें से एक आ, मेरे पास ऐसी मेम्ब्रेन है, फेक मेम्ब्रेन है। अगर आप ro membrane परचेस करते हैं और उसी समय आपको फेक प्रोडक्ट मिल जाता है तो उसकी लाइफ का कोई मतलब ही नहीं होता है। ये कभी भी बंद पड़ सकती है, कभी भी चालू रह सकती है, या उसके हिसाब से उसमें जो भी मटेरियल यूज़ किया है उसके हिसाब से चलेगा, आपके हिसाब से नहीं चलेगी आपके। ये ro membrane मैंने जो आपको बताया एक लीटर भी नहीं निकला, इसके कारण यही है कि ये टोटली फेक प्रोडक्ट है। तो इसमें सिर्फ रिजेक्ट वाटर आता है, प्योर वाटर आता ही नहीं है। तो पहला कारण आपको समझ में आया, फेक प्रोडक्ट। अगर आपको फेक प्रोडक्ट मिल जाता है तो आपकी ro membrane अच्छा परफॉर्मेंस नहीं कर पाएगी। दूसरा कारण है दोस्तों ओल्ड एफ आर का यूज़ करना। दोस्तों आप ro membrane तो न्यू यूज़ कर रहे हैं, मतलब ro membrane तो बदल रहे हैं, लेकिन आपके ध्यान में नहीं आता है कि ro membrane बदलने के बाद जो एफ आर होता है, फ्लो रिस्ट्रिक्टर होता है, ये भी रिप्लेस करना पड़ता है। बहुत सारे मैंने ऐसे केसेस देखे हैं, सिर्फ ro membrane रिप्लेस की जाती है और जो एफ आर है वही यूज़ किया जाता है जो पहले वाला है। इसके कारण क्या होता है, ro membrane के ऊपर जो प्रेशर है, प्रेशर बढ़ता जाता है और उसके साथ साथ उसकी लाइफ भी कम हो जाती है। दोस्तों एफ आर का मेन reason क्या होता है, ro membrane को रिक्वायर्ड प्रेशर क्रिएट करना। अगर आप ओल्ड एफ आर यूज़ करते हैं, पुराना एफ आर यूज़ करते हैं, तो उसका जो प्रेशर है ro membrane के ऊपर जाने वाला तो बहुत ज़्यादा जाएगा, क्योंकि पुराना एफ आर क्या होता है, उसके जाली में जो डस्ट मड वगैरह होता है या स्केलिंग होता है, ये होने की वजह से जाली पूरी तरह से ब्लॉक हो जाती है।
और ब्लॉक होने की वजह से पूरा की पूरा पंप का प्रेशर ro membrane के ऊपर आ जाता है, इसलिए ro membrane समय से पहले ख़राब हो जाती है। आपको ध्यान में रखना है, ro membrane रिप्लेस करते समय आपको एफ आर फ्लो रिस्ट्रिक्टर भी चेंज करना है। दोस्तों तीसरा कारण है इनलाइन फिल्टर। इनलाइन फिल्टर मतलब क्या होता है? सेडिमेंट फिल्टर और कार्बन फिल्टर। हम ro membrane रिप्लेस करते वक्त क्या करते हैं, ro membrane सिर्फ चेंज कर देते हैं, क्योंकि प्योर पानी नहीं आ रहा है, रिजेक्ट वाटर आ रहा है। इसका मतलब आप समझते हैं कि सेडिमेंट फिल्टर ओके है, प्री कार्बन फिल्टर ओके है, आप सिर्फ क्या करते हैं, ro membrane रिप्लेस कर देते हैं और चलो इससे ही काम चलाते हैं। तो दोस्तों इसका मतलब क्या होता है, सीधा सीधा आपके ro membrane के ऊपर इसका साइड इफेक्ट होता है, क्योंकि सेडिमेंट फिल्टर और प्री कार्बन फिल्टर ये बेसिकली ro membrane के लिए काम करते हैं। मतलब ro membrane को कौन सा पानी किस तरह से पानी चाहिए, उसका हार्डनेस कितना चाहिए, उसके हिसाब से प्रोवाइड करने का काम प्री कार्बन फिल्टर और सेडिमेंट फिल्टर करता है। दोस्तों अगर सेडिमेंट फिल्टर और प्री कार्बन फिल्टर आप समय से पहले चेंज नहीं करते हैं, मतलब ro membrane change करते वक्त अगर उसकी भी लाइफ ख़राब हो गई है सेडिमेंट फिल्टर और प्री कार्बन फिल्टर की, उसको चेंज नहीं करते क्योंकि वो चल रहे हैं, बंद नहीं हुए, ऐसा आपका मानना है, तो उसी को ध्यान में रखकर आप क्या करते हैं, सिर्फ ro membrane रिप्लेस करते हैं, सेडिमेंट फिल्टर और प्री कार्बन फिल्टर चेंज नहीं करते हैं। तो इसके कारण भी आपकी ro membrane खराब हो जाती है। दोस्तों चौथा कारण है ऑटो फ्लशिंग सिस्टम का ना होना। अपने वाटर प्यूरीफायर की जो ro membrane है उसको अगर हेल्दी रखना है, उसको अगर बेटर तरीके से काम करते हुए आपको देखना है, तो आपके वाटर प्यूरीफायर को ऑटो फ्लशिंग सिस्टम होना जरूरी है। दोस्तों ऑटो फ्लशिंग सिस्टम काम क्या करता है, आपके ro membrane के अंदर, मतलब हाउसिंग के आसपास, हाउसिंग के अंदर ही ro membrane लोड होती है ना, तो जो पानी अपने ro membrane को जा रहा है, हाउसिंग के अंदर जा रहा है, उसी पानी को अपना फ्लशिंग सिस्टम क्या करता है, जब आप वाटर प्यूरीफायर चालू करते हैं तो पूरा की पूरा बाहर निकालता है। उसके साथ साथ उसकी जो गाल, मिट्टी, मड़ वगैरह जो भी कुछ अंदर गया हुआ होता है वो भी बाहर फेंक देता है। इसका मतलब सेडिमेंट फिल्टर और प्री कार्बन फिल्टर के बाद भी अगर डस्ट जाती है, कुछ गाल मिट्टी वगैरह जाता है, कुछ विजुअल पार्टिकल्स जाते हैं, तो आपका ऑटो फ्लशिंग सिस्टम उसको वहाँ से रिमूव कर देता है या फिर ro membrane का स्केलिंग बहुत हद तक कम कर देता है। तो ऑटो फ्लशिंग सिस्टम आपके वाटर प्यूरीफायर के लिए बहुत ज़रूरी है या बहुत इंपॉर्टेंट है। दोस्तों आप मैनुअल फ्लशिंग सिस्टम भी लगा सकते हैं, तो ये तो दोनों का एक ही काम है। तो दोस्तों आपके समझ में आया होगा कि ऑटो फ्लशिंग सिस्टम आपके लिए कितना ज़रूरी है। अगर ऑटो फ्लशिंग सिस्टम अपने वाटर प्यूरीफायर में नहीं है तभी भी अपनी ro membrane खराब होने के चांस। लास्ट reason है प्री फिल्टर। दोस्तों प्री फिल्टर के अंदर जो पीपी स्पन होता है तो उसकी वजह से भी हमारी ro membrane खराब होने के चांस रहते हैं। दोस्तों जो प्री फिल्टर होता है, हमें एक आदत होती है, प्री फिल्टर हम क्या करते हैं, धो धो के धो धो के दोबारा यूज़ करते हैं।
दोस्तों जो पहली बार प्री फिल्टर हम लगाते हैं उसके अंदर, हाउसिंग के अंदर, मतलब नया बिना यूज़ किए हुआ, तो उसकी फिटिंग होती है, ये प्रॉपर फिटिंग होती है, पुश फिटिंग है, इसके कारण आपको दोबारा यूज़ करना सही नहीं माना जाता है। अगर दूसरी बार पीपी स्पन को आप धो के यूज़ करोगे तो प्रॉपर फिटिंग नहीं होगा दोस्तों पहले जैसा, क्योंकि पहले भी उसमें खांचे होते हैं और दूसरे भी खांचे पड़ेंगे तो उसके बीच में प्ले आ जाता है और पानी आगे निकल जाता है।
तो दोस्तो।
आज का वीडियो आपको कैसा लगा? अगर अच्छा लगा है तो लाइक कीजिए, नए तो सब्सक्राइब कर दीजिए। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू.